IPL 2023 के ऑप्शन में खुलेगी 3 Allrounder की किस्मत, जिसके नाम करोड़ों का चेक कटेगा। इस महीने में ही IPL 2023 का होगा मिनी ऑप्शन और इस ऑप्शन में सभी फ्रेंचाइजियों ने 3 बड़े Allrounder को खरीदने के लिए तैयारी शुरू कर दी है। पिछले महीने ही फ्रेंचाइजियों ने रिलीज और रिटेन खिलाड़ियों को लिस्ट जारी कर दी थी। अब सबका नजर मिनी ऑप्शन को पूरा करने में होगी। ऑप्शन में Allrounder की डिमांड हमेशा से सबसे ज्यादा होती है। Allrounder पर हमेशा ही पैसा बरसता है। एक बार फिर से फ्रेंचाइजियों के नजर में Allrounder टिकी हुई है और इस ऑप्शन में 3 Allrounder ऐसे उतरने वाले हैं जिनकी किस्मत खुलना लगभग तय है। इन्हीं 3 Allrounder के फ्रेंचाइजियों के लिए इस मिनी ऑप्शन में जबरदस्त मुकाबला देखने को मिलेगा और ऐसा होने पर पैसों की बारिश खूब होने वाली है। Allrounder में सबसे ज्यादा डिमांड बेन स्टोक्स को रहेगी, क्योंकि पिछले 2 साल से IPL से दूर रहने के बाद बेन स्टोक्स इस बार वापसी कर रहे हैं और अपने दम पर इंग्लैंड को वनडे वर्ल्ड कप और T20 world cup दिलाने वाले स्टोक्स को अपने साथ जोड़ने का सभी टीमों ने अपनी प्लानिंग शुरू कर दी है। माना जा रहा है कि बेन स्टोक्स के नाम चेक 10 करोड़ रुपये से ज्यादा का कटेगा। बेन स्टोक्स के बाद ऑस्ट्रेलिया के कैमरॉन ग्रीन का नंबर आता है, जिन्होंने 2020 में भारत के खिलाफ T20 में डेब्यू किया था। उनके तेज बल्लेबाजी का भारतीय फैन भी दीवाने हैं। कैमरॉन ग्रीन अभी 23 साल के हैं और आने वाले 10 साल किसी भी फ्रेंचाइजी का साथ दे सकते हैं और वो भी तेजी से रन बनाने के साथ ही वो गेंद से भी कमाल करने का दम रखते हैं। इन दोनों के अलावा सैम करन भी सबसे ज्यादा कीमत पाने वाले Allrounder में से एक होने वाले हैं। इस IPL में उसकी डिमांड भी अच्छी खासी रहने वाली है। चोट के कारण सैम करन पिछले मेगा ऑप्शन में हिस्सा नहीं ले पाए थे, लेकिन इस साल T20 world cup में जो शानदार प्रदर्शन किया उसका असर ऑप्शन में बोली पर जरूर दिखेगा। वर्ल्ड कप में उन्होंने 6 मैचों में 13 विकेट लिया था और यही Allrounder एक फिनिशर का भी भूमिका निभा सकता है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इन तीनों Allrounder में से कौन महंगा में बिकने वाला है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा।